नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि बी ए 2nd year के 2nd semester में आपका जो सब्जेक्ट है geography, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताने वाला हूं जो आपके paper में आ सकते हैं। दोस्तों बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर बी ए 2nd year के 2nd semester में geography के ऊपर वीडियो बनाइए, तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको 30 क्वेश्चन देने वाला हूँ जो आपके paper में आ सकते हैं। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और क्वेश्चन को जानते हैं। दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन है कि भारत की जलवायु को प्रदेश में विभाजित करते हुए प्रमुख वितरण के बारे में बताइए। यानी कि भारत की जो जलवायु है उसको प्रदेश में विभाजित करना है, प्रत्येक प्रदेश में विभाजित करना है और उसके बाद उसके प्रमुख वितरण के बारे में बताना है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, भारत में वर्षा का वितरण कैसे होता है उसकी विशेषता बताइए। यानी कि भारत में जो वर्षा का वितरण होता है कैसे होता है उसकी विशेषता बताना है। तीसरा क्वेश्चन है, भारतीय नदियों की आर्थिक महत्व बताइए। यानी कि भारत की जो नदियां है उसकी आर्थिक महत्व क्या है उसके बारे में आपको बताना है। चौथा क्वेश्चन है आपका, भारत में शीतकालीन जलवायु दशाएं कैसी होती है, इसके बारे में आपको बताना है कि भारत में जो शीतकालीन दशाएं जलवायु होती है उसकी दशाएं कैसी होती है। पांचवा क्वेश्चन है कि भारत की प्राकृतिक वनस्पति क्षेत्र में विभाजन के बारे में बताइए। यानी कि भारत की जो प्राकृतिक वनस्पति क्षेत्र है उसका विभाजन कैसे हुआ है उसके बारे में आपको बताना है। छठा क्वेश्चन है, भारत में कोयला उत्पादन क्षेत्र के बारे में बताइए। यानी कि भारत में जो कोयला उत्पादन होता है उसके क्षेत्र कौन कौन से हैं उसके बारे में आपको बताना है। सातवां क्वेश्चन है, भारत में जल विद्युत कहाँ बनती है। यानी भारत में जहाँ जल विद्युत का उत्पादन होता है उसके बारे में आपको बताना है। आठवां क्वेश्चन है, बहुउद्देशीय योजना का महत्व एवं अभिप्राय बताइए। यानी भारत में जो बहुउद्देशीय योजना हुआ है, बहुउद्देशीय योजना जो चलता है उसके महत्व और अभिप्राय के बारे में आपको बताना है। उसके बाद नौवां क्वेश्चन है कि भारत में हरित क्रांति के बारे में बताइए। यानी कि हरित क्रांति क्या होता है, भारत के अंदर जो हरित क्रांति चलता है उसके बारे में आपको बताना है। दसवां क्वेश्चन है, भारत में सिंचाई की आवश्यकता एवं साधन के बारे में बताइए। यानी कि भारत में जो सिंचाई की आवश्यकता है उसके बारे में बताना है और साधन के बारे में बताना है कि कौन कौन से साधन है सिंचाई के। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन, भारत में सूती वस्त्र उद्योग कैसा होता है। यानी भारत में जो सूती वस्त्र उद्योग होता है कैसा होता है इसके बारे में आपको बताना है। बारहवां क्वेश्चन है, चीनी उद्योग के बारे में बताइए। यानी कि चीनी उद्योग क्या होता है इसके बारे में आपको बताना है। तेरहवां क्वेश्चन है, भारत में जनसंख्या वृद्धि के बारे में बताइए। यानी कि भारत में जनसंख्या की वृद्धि के क्या कारण है उसके बारे में आपको बताना है। और चौदहवां क्वेश्चन है, भारत में प्रमुख बंदरगाहों का वर्णन कीजिए। यानी कि भारत में जो भी प्रमुख बंदरगाह है उसके बारे में आपको बताना है। ये 14 क्वेश्चन हो गए। पंद्रहवां क्वेश्चन देखते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको 30 क्वेश्चन देने वाला हूँ, ध्यान से देखिएगा, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पंद्रहवां क्वेश्चन है आपका। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रमुख सड़क एवं वायु मार्ग का महत्व बताइए। यानी कि भारत की जो भी प्रमुख सड़कें हैं और जो भी वायु मार्ग है उसके महत्व के बारे में आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है सोलहवां क्वेश्चन, आर्थिक नियोजन का उद्देश्य एवं समीक्षा के बारे में बताइए। यानी कि आर्थिक नियोजन क्या होता है, उसका उद्देश्य क्या होता है और उसकी समीक्षा के बारे में आपको बताना है।
अगला क्वेश्चन है सत्रहवां क्वेश्चन, भारत में प्राकृतिक संसाधनों का वर्णन कीजिए, यानी कि भारत में जो भी प्राकृतिक संसाधन है उसका आपको वर्णन करना है। अठारहवां क्वेश्चन है हिमालय पर्वत की प्रमुख श्रेणियों के बारे में बताइए, यानी कि हिमालय पर्वत की जो प्रमुख श्रेणियां हैं उसके बारे में आपको बताना है। उन्नीसवां क्वेश्चन है भारतीय मिट्टियों की समस्याएं एवं संरक्षण के बारे में बताइए, यानी कि भारत की जो भी मिट्टियां हैं बाढ़ आने पे जो कट जाती है उसकी क्या समस्याएं होती है और उसको हम किस तरीके से हानि होने से बचा सकते हैं उसके बारे में आपको बताना है। बीसवां क्वेश्चन है भारत में गैर परंपरागत ऊर्जा पर प्रकाश डालिए। उसके बाद इक्कीसवां क्वेश्चन है बॉक्साइट का उत्पादन कैसे होता है इसके बारे में बताइए। बाईसवां क्वेश्चन है अभ्रक का उत्पादन कैसे होता है इसके बारे में आपको बताना है कि अभ्रक का उत्पादन कैसे होता है, बॉक्साइट का उत्पादन कैसे होता है। उसके बाद आपका तेईसवां क्वेश्चन है भारतीय कृषि में मशीनीकरण के बढ़ते प्रयोग का वर्णन कीजिए, यानी भारतीय कृषि में जो मशीनीकरण का युग आया है उसके बढ़ते प्रयोग के बारे में आपको वर्णन करना है। उसके बाद चौबीसवां क्वेश्चन है सीमेंट उद्योग के बारे में बताइए, यानी कि सीमेंट उद्योग क्या है इसके बारे में आपको बताना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं उसके बारे में आपको बताना है कि जनसंख्या को वितरण को प्रभावित करने वाले जो जो भी कारक हैं जो जनसंख्या के वितरण को प्रभावित कर रहे हैं उसके बारे में आपको बताना है। छब्बीसवां क्वेश्चन है भारत में मानव संसाधन का वर्णन कीजिए, यानी भारत में जो भी मानव संसाधन है उसका आपको वर्णन करना है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है कि भारत में निर्यात वृद्धि कैसे होगी इसके बारे में बताना है कि निर्यात की वृद्धि कैसे होगी भारत में। अगला क्वेश्चन है भारत की विदेशी व्यापार की विशेषताएं बताइए, यानी कि भारत की जो भी विदेशी व्यापार की विशेषताएं हैं उसके बारे में आपको बताना है। उसके बाद दोस्तों आपका उनतीसवां क्वेश्चन है कि भारतीय आदिवासियों की समस्याएं क्या है, यानी कि भारतीय आदिवासी जो भी है उनकी क्या समस्या है उसके बारे में आपको बताना है। और लास्ट क्वेश्चन है आपका तीसवां क्वेश्चन है मध्य गंगा मैदान का वर्णन कीजिए, यानी कि जो भी बीच यानी गंगा मैदान है जो भी बीच का भाग है मध्य गंगा मैदान उसका आपको वर्णन करना है। तो ये तीस क्वेश्चन हो गए जो आपके बी ए nd year के 2nd paper में आ सकते हैं। आप इनको नोट कर लीजिए और किसी सीरीज से किताब से मिला करके याद कर लीजिए, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो मैं आपको बताया हूँ जो आपके geography के पेपर में आ सकते हैं। तो दोस्तों आज इस वीडियो को यहीं पे स्किप करता हूँ और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।